Hello friends, तो आज हम बात करने वाले हैं Guardians of the Galaxy volume three के मिड क्रेडिट सीन और इसके पोस्ट क्रेडिट सीन के बारे में। अब देखो, आप लोगों को मेरी आवाज़ थोड़ी डिफरेंट लग रही होगी क्योंकि यार घर में थोड़ा गेस्ट वगैरह आए हुए हैं, तो मैनेज कर लेना क्योंकि ज़्यादा जोर से नहीं बोल सकता मैं। खैर चलो सीधा मुद्दे पे आते हैं। पहले बात करते हैं इसके मिड क्रेडिट सीन के बारे में। तो दोस्तों, अब मिड क्रेडिट सीन में हमें यह दिखाया जाएगा कि पीटर क्विल जो है वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर वापस से अर्थ पे आ चुका है और अब अपने दादाजी के साथ एक नॉर्मल जिंदगी जी रहा है। असल में हो गई है कि इस मूवी के एंडिंग में जब सारे फाइट्स खत्म हो जाएंगे तो पीटर क्विल थोड़ा सा मैच्योर हो जाएगा, प्यार मोहब्बत मोह माया सबको छोड़ देगा। मतलब कि अब गमोरा से उसको कोई भी मतलब नहीं है। गमोरा उसकी जिंदगी में रहे या ना रहे उसको अब कोई भी फर्क नहीं पड़ता। वो बस अब ये सब कुछ छोड़ना चाहता है, रिटायर होना चाहता है और बस एक नॉर्मल इंसान की तरह अपनी जिंदगी को जीना चाहता है। फिर बात करें इसके पोस्ट क्रेडिट सीन की, तो पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें गार्डियंस की एक नई टीम दिखाई जाएगी और अब इस टीम के अंदर पीटर क्विल नहीं होने वाला, गमोरा नहीं होने वाली और इसके अलावा और भी एक दो मेंबर्स इस टीम को छोड़ने वाले हैं। अब कौन छोड़ेगा ये तो नहीं मालूम, लेकिन भाई रॉकेट रहेगा। हाँ दोस्तों, अब जितने भी गार्डियंस बचे हैं, मतलब कि कोई मरा नहीं है यहाँ पे, रॉकेट रकून भी नहीं मरा है भाई, इस बात से तो खुश हो जाओ। रॉकेट रकून इस पिक्चर में नहीं मरने वाला, वो अभी भी जिंदा होगा। और अब जो गार्डियंस की जो नई टीम है जिसको एनिहिलेटर्स शायद बुलाने वाले हैं ये लोग, अभी देखो कंफर्म नहीं है कि एनिहिलेटर्स ही इनका नाम होगा, जो भी नाम होगा वो बाद में हम लोगों को पता चल जाएगा। लेकिन फिलहाल अभी जो भी हमारी गार्डियंस की जो नई टीम है उसका जो नेतृत्व करेगा, उनका जो लीडर होगा वो होगा रॉकेट रकून। तो भाई ऑब्वियसली रॉकेट रकून इस पिक्चर में नहीं मरने वाला। यार रॉकेट रकून क्या, कोई भी इस पिक्चर में नहीं मरने वाला। बस बात यह है कि आप सब लोग रिटायर होने वाले हैं। लेकिन हाँ भाई, हमेशा के लिए तो कोई रिटायर बिल्कुल भी नहीं होने वाला। एवेंजर्स कैंग डायनेस्टी और सीक्रेट वॉर्स में हमारे एवेंजर्स को फिर से गार्डियंस की जरूरत जरूर पड़ेगी और उस टाइम प्रोबेबली ये लोग अपना रिटर्न जरूर करेंगे। लेकिन फिलहाल Guardians of the Galaxy volume three इन सब की आखिरी मूवी होने वाली है और इसके बाद सब लोग अपने अपने रास्ते चले जाएंगे इन मिड क्रेडिट सीन और पोस्ट क्रेडिट सीन्स के हिसाब से। अब दोस्तों अगर ओवरऑल बात की जाए तो मेरे को ये मिड क्रेडिट सीन और पोस्ट क्रेडिट सीन कुछ खास अच्छा तो नहीं लगा, बट I really hope कि पिक्चर अच्छी हो भाई, क्योंकि अर्ली रिव्यूज काफी अच्छे आ रहे हैं। लेकिन हाँ ये बात भी है कि अर्ली रिव्यूज तो हमेशा अच्छे ही आते हैं मार्वल पिक्चर के, लेकिन बाद में ये लोग हक देते हैं जब हम लोग थिएटर जाते हैं तो। तो खैर दोस्तों, अब पिक्चर को आने में बस एक ही हफ्ता बचा है और एक हफ्ते बाद हम लोगों को पता चल ही जाएगा कि ये पिक्चर कितने पानी में है। बाकी आप लोग मुझे कॉमेंट्स में जरूर बताना कि आप लोग इस मूवी के लिए एक्साइटेड हो भी या नहीं, क्योंकि यार एक्साइटमेंट मेरे को दिख तो नहीं रही किसी में। एंड इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। तो चलो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।